This is the new chapter heredity and evolution. तो क्लास टेंथ में जो बोर्ड एग्जामिनेशन आप लोगों के होने वाले हैं उसी के रिगार्डिंग ये नया चैप्टर है। तो इससे रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट होंगे वो मैं इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बताऊंगा, और जो भी बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट लाइंस या उनसे क्वेश्चन कहाँ से बन सकते हैं वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों से शेयर करूँगा। तो पहले तो ये मैं क्लियर कर दूँ कि ये जो आपका ये चैप्टर है इसमें से बेटा जो हेरिडिटी वाला पोर्शन वही सिलेबस में है, इवोल्यूशन वाला पोर्शन नहीं है। तो ये दिमाग में रख लीजिएगा कि हेरिडिटी वाला ही टॉपिक आपको स्टडी करना है, इवोल्यूशन वाला टॉपिक आपको स्टडी नहीं करना है। तो इसी के रिगार्डिंग पहले ये समझते हैं कि जेनेटिक्स है क्या, यानी हेरिडिटी है क्या, क्योंकि टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि ये हेरिडिटी है क्या, इसका मतलब क्या है, सेंस क्या है, तो फिर बहुत ही इजी हो जाएगा आपको इस चैप्टर को समझने में। देखिए, एक साइंटिस्ट थे ग्रेगर जॉन मेंडल, उन्होंने बेटा सबसे पहले ये प्रूफ किया था कि कैसे ह्यूमन का जो ऑफस्प्रिंग, मतलब ह्यूमन का जो डॉटर है या ह्यूमन का जो बेबी है वो ह्यूमन ही क्यों होता है, डॉग से डॉगी क्यों प्रोड्यूस होता है, फ्लावर जैसे रोज़ फ्लावर है तो उससे रोज़ ही कैसे बनते हैं। तो उन्होंने इस चीज़ के बारे में स्टडी की, और वो जो स्टडी की वो किस पर की थी, पाइजम सटाइवम पर, यानी जो मटर का प्लांट था उस पर उन्होंने अपनी सारी रिसर्च की थी। और कौन-कौन से रूल्स दिए थे उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले जानते हैं हेरिडिटी क्या होती है। तो हेरिडिटी का मतलब होता है सिंपल सा बेटा, transmission of character from parent to offspring. अब अगर आप पहला पॉइंट देखेंगे तो इसमें ये बिल्कुल सिंपल सी डिफिनीशन दी गई है, transmission of character from parent to offspring. यानी अगर आप देख रहे होंगे ये, ये डायग्राम बना है, जैसे ये एक मदर है, ये फादर है, तो इन दोनों के करेक्टर बेटा जो इस बेबी में आ जाएंगे वही उसी को बोलते हैं हेरिडिटी या इनहेरिटेंस। ठीक है। अच्छा, अब ये क्वेश्चन आता है कि ये जो करेक्टर ट्रांसमिट हो रहे हैं किसके थ्रू हो रहे हैं, तो ये आप जान लीजिएगा जो करेक्टर ट्रांसमिट होते हैं वो जेनेटिक मटेरियल यानी डीएनए के थ्रू ट्रांसफ़र होते हैं। अब डीएनए कहाँ होता है? अगर हमारी बॉडी की बात की जाए, मैं थोड़ा सा इसमें आपको बता दूं, तो पूरी ह्यूमन बॉडी में दो टाइप की सेल्स होती हैं। पहली सेल हो गई सोमैटिक सेल मैं यहाँ पर लिख भी रहा हूँ। और दूसरी होती है बेटा जर्मिनल सेल, जर्मिनल, ठीक है। तो जो जर्मिनल सेल्स होती हैं वही ट्रांसफ़र करती हैं कैरेक्टर्स को। कैरेक्टर का मतलब हो गया जो हमारे सर, जो हमारी शरीर की सारी बनावट है, मतलब कलर हो गया, हाइट हो गया, ठीक है। और ये ट्रांसमिशन किसके थ्रू होता है? सेक्स क्रोमोसोम के थ्रू, मतलब यक्स और वाई। यक्स, यक्स होते हैं फीमेल में और यक्स वाई होता है मेल में। तो और जो सोमैटिक कैरेक्टर होते हैं वो 22 क्रोमोसोम में होते हैं, ठीक है। तो इसको हम जरा बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे जब अभी आपका सेक्स डिटर्मिनेशन आएगा, वहाँ पर इस चीज़ को मैं ज़रा थोड़ा डिटेल में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप सिंपल सा ये समझ गए होंगे कि जो करेक्टर ट्रांसफ़र हो रहे हैं मदर फादर के थ्रू ऑफ स्प्रिंग में आ रहे हैं। अब अगला है बेटा evolution. Evolution is the change in the characteristics of species over several generation. देखिए जैसे हम लोगों के एंसेस्टर चिंपैंजी थे, तो क्या हुआ, धीरे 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 मिलियंस ऑफ ईयर्स में क्या हुआ कि हम लोगों के करेक्टर चेंज होते रहे, चेंज होते रहे, और हम लोग एक नई स्पीसीज बन के आ गए, एक न्यू आ गए। क्या हम लोग आज बिल्कुल उनके समान है? नहीं है ना। तो ये जो करेक्टर धीरे धीरे चेंज होते रहते हैं किसी स्पीसीज में, और जो नई स्पीसीज बेटा बनती है वो पुरानी से बिल्कुल डिफरेंट होती है, that are called evolution. Next slide में inheritance from previous generation provide common basis body design and minor changes for next generation. Second generation get inherited difference and newly created difference. देखिए इसमें सिंपल सा ये है बेटा, जैसे हम लोग अपने मदर फादर से बने तो क्या हम लोग एग्जैक्ट कॉपी है मदर फादर की? नो, ऐसा तो नहीं है ना। हाँ, उनके करेक्टर हम लोग को मेरे में ट्रांसफर हुए हैं, तो उनके जो करेक्टर आए प्लस हमारे अंदर भी एक नया चेंजेस आ गया है, तो उस करेक्ट उस उन सबको कलेक्टिवली मिला के आप उनसे डिफर होते हैं, ठीक है। यानी आप समझिए, जैसे मान लीजिए ये मदर हैं, ये फादर हैं, तो इन दोनों के करेक्टर तो आप में आ गए। ये एक मान लीजिए एक बेबी है, ठीक है, लेकिन बेबी बेटा एग्जैक्ट कॉपी फादर और मदर की नहीं होती, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से एक नया कॉम्बिनेशन बन जाता है, इसीलिए हम लोग एक दूसरे से डिफर होते हैं। तो ये इस पॉइंट में बताया गया है। Next point, asexual reproduction, the resultant individual get only very minor differences due to small inaccuracy in DNA copying. However, in sexual reproduction, greater diversity is generated. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और हो सकता है बेटा यहाँ से रीजन असर्शन बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। मैं इसको पूरा समझा रहा हूँ कि क्या मतलब है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का और क्या मतलब है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। देखिए मेरा ये वीडियो हो सकता है दो से तीन पार्ट में आए, मैं बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग वीडियो नहीं बनाऊंगा, लेकिन हाँ जितना बनाऊंगा उसमें से सिग्निफिकेंट रहेगा, आपके क्वेश्चन जरूर निकलेंगे। अगर मेरे वीडियो को आपने बहुत ही कायदे से देखा, ना समझ में आए दोबारा रिपीट कर लीजिएगा। देखिए बेटा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, मैं यहीं पर डायग्राम बना दे रहा हूँ। एसेक्सुअल का मतलब होता है कि जो भी ऑफ स्प्रिंग होगा, मतलब जो भी जैसे मदर फादर कोई भी पेरेंट्स मान लीजिए है, तो उससे जितने भी डॉटर सेल बनेंगे बेटा वो एग्जैक्ट बनते हैं, एग्जैक्ट कॉपी मतलब सिमिलर होंगे। मान लीजिए मैं हूँ और मेरे जैसे ही सौ बन जाएँगे, या आप हो तो आप जैसे ही बिल्कुल बन जाएँगे, ठीक है। जैसे ये डायग्राम आप देख रहे होंगे, इस साइड में ये बना है और इसके जितने भी डॉटर बनने हैं बिल्कुल एग्जैक्ट बनने हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। तो इसी को क्लोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्लोन, समझ रहे हैं। अब इसका रीजन क्या है? एक्चुअल में होता है क्या, जो जेनेटिक्स मटेरियल पेरेंट्स में होता है, मान लीजिए ये पेरेंट सेल है ये वाली, इसमें जो भी जेनेटिक मटेरियल है वो एग्जैक्ट ट्रांसफर होता है सब में, इसमें भी यही होगा, इसमें भी यही होगा और इसमें भी होगा। इसलिए जो तीनों ये डॉटर सेल हैं ये एग्जैक्ट कॉपी होती है अपनी पेरेंट की, अंडरस्टूड। इसीलिए बेटा इसको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा जाता है। तो अब आप ये समझ गए कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो भी डॉटर सेल होंगी वो क्या होंगी, क्लोन होंगी। दूसरी बात, अच्छा हाँ, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो भी डॉटर सेल बनती हैं उनमें कोई डिफरेंस नहीं होता है। अब आ जाते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। इसमें देखिए लिखा है ग्रेटर डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी क्यों भाई? देखिए ये हमारे, मान लीजिए ये हमारे मदर फादर, इनसे हम बने, ये मान लीजिए बेबी बी वन हम, ठीक है। अब हम तो एग्जैक्ट कॉपी मदर फादर की है नहीं, अब हमारी भी मैरिज अगर किसी से हुई फीमेल से, तो उनसे जो बी टू बेबी बनेगा वो भी बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी नहीं, यानी हम लोग जनरेशन टू जनरेशन एक दूसरे से डिफरेंट है, डिफरेंट है बेटा। इसीलिए जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म करते हैं, समझना, उनमें जेनेटिक डाइवर्सिटी यानी वो एक दूसरे से बिल्कुल डिफर होते हैं। तो इससे क्या कंक्लूजन निकला, अगर असर्शन रीजन में आ जाए तो आप बिल्कुल लिखेंगे कि जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होंगे वो एग्जैक्ट कॉपी होंगे, उनमें डिफरेंसेस नहीं होते हैं, और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ऑर्गेनिज्म होंगे उनमें डिफरेंसेस पाए जाते हैं। I think ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। अगला बेटा next, the variation in a species have no equal chances of surviving in the environment. ठीक है, the variation in a species have no equal chances of surviving in the environment. देखिए जैसे कोई मान लीजिए स्पीसीज है, उनमें अगर वेरिएंसेस, वेरिएशन हो रहा है, वेरिएशन मतलब चेंजेस हो रहे हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो स्पीसीज मतलब सारी स्पीसीज सर्वाइव कर जाएं। एक चीज़ इसका फंडा ये है कि जो उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट कंडीशन में अपने आप को ढाल लेगा बेटा वही सर्वाइव करेगा, जो ढाल नहीं पाएगा वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। Next point, based on the nature of variation different individual would have different kind of advantages. जैसे bacteria that can withstand heat will survive better in heat wave. Okay, देखिए इसमें एक एग्जाम्पल लिया गया, बैक्टीरिया जो बेटा है ना वो अलग-अलग कंडीशन में सर्वाइव करता है। जैसे बैक्टीरिया आपके, ए, सॉइल में भी पाए जाते हैं, बैक्टीरिया मतलब बर्फ़ में भी होते हैं, स्नो में, बहुत हीट कंडीशन में भी बैक्टीरिया रह सकते हैं। तो इनकी अलग अलग कंडीशंस हैं, मतलब जो जिस हिसाब से अपने आप को एकोमोडेट कर लिया वो उस कंडीशन में सर्वाइव कर पाएगा। अब आप समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए जो ठंड जहाँ पर कोल्ड होती है वहाँ पर जो बैक्टीरिया रहेगा क्या वो हीट में सर्वाइव कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो ये अलग अलग स्पीसीज हैं जिनके अंदर उस इन्वायरमेंटल कंडीशन के अकॉर्डिंग अपने आप को रहने की पावर होती है। अगला point, selection of variants by environmental factor is the basis of evolution. अब ये बिल्कुल सही है। मान लीजिए पाँच स्पीसीज हैं, एक मान लीजिए ह्यूमन है, एक जेब्रा है, एक घोड़ा है, एक मंकी है, एक लायन है। एकदम ही वहाँ टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाए बेटा उस पर्टिकुलर एरिया में, जैसे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये मान लीजिए पूरा एक कोई एरिया है, यहाँ पर लायन है, मंकी है, ह्यूमन है और जेब्रा है और एलिफेंट है। अब अगर यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए, उस टेम्परेचर को मान लीजिए लायन नहीं एकोमोडेट कर पाया, उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग नहीं रह पाया, तो लायन की डेथ हो जाएगी, मंकी की हो जाएगी, मैन मान लीजिए रहेगा तो मैन सर्वाइव कर जाएगा, एलिफेंट और जेब्रा। यानी उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंटल कंडीशन में जो बेटा सर्वाइव कर ले जाएगा, समझ गए, वही आगे जाएगा, वही आगे उसी उसी स्पीसीज की आगे डोमिनेंसी रहेगी, बाकी सब एक्सटिंक्ट हो जाएँगे। समझ में आया? इसी को इवोल्यूशन बोलते हैं। इवोल्यूशन सिंपल सा तो इवोल्यूशन का मतलब क्या होता है, धीरे धीरे जो चेंजेस हो रहे हैं मिलियंस ऑफ ईयर में, उसी को इवोल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पर कहीं ना कहीं वेरिएशन तो आ रहे हैं, चेंजेस आ रहे हैं, देखिए लिखा है। तो मैंने ये जो पॉइंट आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किए, इन पॉइंट से अगर आप कोई भी अनसॉल्व पेपर बेटा लगा रहे होंगे तो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आपको ज़रूर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो आज का ये जो 10 मिनट का मेरा वीडियो है, इसमें आप इस चीज़ को समझिएगा। अगले वीडियो में मैं फिर इसी का दूसरा पार्ट लेके आऊँ।